तो यार गाइस, लास्ट वाली वीडियो में हमने ये डिस्कस किया था कि हमें कौन कौन से वोकैबुलरीज यूज़ करनी चाहिए राइटिंग टास्क वन लिखने के दौरान, हमें कौन कौन सी लाइंस यूज़ करनी चाहिए जिससे कि हमें सेवन टू एट बैंड्स आए। और मैंने आपको एक एग्जाम्पल के साथ समझाया था, वो था लाइन ग्राफ का एग्जाम्पल कि हमें आइल्ट्स का राइटिंग टास्क वन कैसे सॉल्व करना है। तो इस वाली वीडियो में हम लोग सारी चीज़ें पढ़ेंगे आइल्ट्स की राइटिंग टास्क टू के बारे में कि उसमें कौन से टाइप्स के पैराग्राफ होते हैं, कौन कौन सी लैंग्वेजेस यूज यूज़ करनी चाहिए और ये सब चीज़ें। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम ABHISHEK, आप देख रहे हैं INDO CANADIAN ABHISHEK। तो लेट्स बिगिन। तो यार गाइस, अब मैं बता देता हूँ कि आइल्ट्स का राइटिंग टास्क टू होता क्या है। जैसे कि आइल्ट्स के राइटिंग टास्क वन और राइटिंग टास्क टू एक साथ हमें पूरे एक घंटा मिलता है। और मैंने लास्ट वाले वीडियो में ये भी बताया था कि आइल्ट्स के राइटिंग टास्क वन में आप ज़्यादा भी टाइम ले सकते हैं, कम भी टाइम ले सकते हैं, ये आपकी विषय है। तो ऐसा ही सेम चीज़ अप्लाई होती है राइटिंग टास्क टू के ऊपर। मैं ये वाली वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं बनाना चाहता क्योंकि मेरे को पता है मेरी वीडियोस बाईस तेईस मिनट की बन जाती हैं जो कि बोरिंग हो जाती हैं, इसलिए मैं इस वीडियो को जितना से जितना शॉर्ट कर सकता हूँ उतना से उतना शॉर्ट करूँगा। तो पहले तो मैं ये बताता हूँ कि राइटिंग टास्क टू होता क्या है। राइटिंग टास्क टू में एकेडमिक और जनरल ट्रेनिंग दोनों को ऐसे देते हैं लिखने के लिए, और ऐसे होता है 250 वर्ड्स का। 250 वर्ड्स से 300 वर्ड्स के बीच बीच में हमें लिखना होता है और हमें इसमें रिकमेंड होता है कि हम इसमें 40 मिनट्स यूज़ करें। अब ये तो नहीं है कि 40 मिनट्स यूज़ करने, आप 35 मिनट्स भी यूज़ कर सकते हैं, आप 45 मिनट्स भी यूज़ सकते हैं कर सकते हैं, आपके वो राइटिंग टास्क वन के ऊपर डिपेंड करता है। पर हाँ, ये जो राइटिंग टास्क टू होता है इसमें आपको पूरी कंसंट्रेशन के साथ पूरे वोकेबलरीज यूज़ करके पूरे कॉम्प्लेक्स सेंटेंस क्लॉजेज ये सब चीज़ें यूज़ करनी होती हैं जिससे कि आपको अच्छे बैंड आ जाएं। तो राइटिंग टास्क टू में बहुत सारे टाइप्स के एसेज होते हैं। पहला एसे होता है एडवांटेज डिसएडवांटेज, दूसरा होता है एग्री डिसएग्री, तीसरा होता है to what extent do you agree, चौथा होता है to what extent do you disagree, तो फिफ्थ होता है डिस्कस बोथ योर ओपिनियंस। ऐसे ऐसे करके बहुत सारे राइटिंग टास्क टू के जो एसेज हैं बहुत सारे पार्ट्स में डिवाइड होते हैं। अब इन सब पार्ट्स के लिए अलग अलग स्ट्रेटेजीज यूज कर सकते हैं और करते भी हैं लोग। पर मैं आपको एक इसका एक, जैसे मैंने राइटिंग टास्क वन में एग्जांपल के साथ आपको समझाया था, तो राइटिंग टास्क टू के लिए मैं एग्जांपल के साथ समझाऊंगा। और मैं इस वीडियो में आपको सारे के सारे वोकैबुलरीज बोलूंगा और सारे के सारे लाइंस बोलूंगा, समझाऊंगा कि ये आप लाइन यूज़ करें जिससे कि आपको राइटिंग टास्क टू में हेल्प हो। और अगर आप ये वाली लाइंस यूज़ करेंगे तो आपको राइटिंग टास्क टू में आराम से सेवन बैंड प्लस आएंगे, ये मेरी गारंटी है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो यार गाइस, आप अब देख सकते हैं कि ये है आइल्स का WRITING TASK 2। तो मैंने आपको ये समझाने के लिए बताया है कि इसमें आइल्स के WRITING TASK 2 में क्या-क्या चीज़ें यूज़ करनी चाहिए जिससे कि हमें अच्छे बैंड्स आएँ। तो मैंने ये खोल दिया है, तो इसमें IELTS WRITING TASK 2 जैसे कि आपको दिख रहा है, ये मैंने लिखा हुआ है। और यहाँ पे फर्स्ट जो स्लाइड है वो है टाइप्स ऑफ एसेज, जो क-, कौन से कौन से एसेज आते हैं आइल्स के WRITING TASK 2 में। तो आप देख सकते हैं इधर कि ये है agree disagree, advantage disadvantage, to what extent do you agree, to what extent do, do you disagree, discuss both your views and give your opinion, do you do the advantage outweigh the disadvantage. तो मैंने इसमें एक नोट लिखा है जो कि आप सभी को पता भी होगा। यह नोट है, uh, you should spend और you should complete it in 40 minutes. आपको ये 40 मिनट्स में पूरा करना है। इसमें से आपको इन सब में से ही जितने भी हैं एफ तक, इन सब में से आपको केवल एक देंगे लिखने के लिए। आपको एक ही लिखना है 40 मिनट में। आपकी मर्जी है, जैसे मैंने आपको बताया था, आपकी मर्जी है, आप जितना टाइम लो। और आपको इसको 250 टू 300 वर्ड्स में लिखना है, तो या 250 टू 300 वर्ड्स में इसको लिखना है। और आपको 300, 300 से ज़्यादा एक्सीड नहीं करना, 300 या 320 से ज़्यादा, फिर वो ज़्यादा से ज़्यादा ग्रामेटिकल मिस्टेक होंगी, ये सब होगा। इसलिए मैं रिकमेंड करूँगा कि जितना बोला है उससे 50 टू 60 वर्ड्स ऊपर लिख सकते हैं, ज़्यादा नहीं यूज़ करने। अब आए, अब जहाँ पे मैंने, अगर आपको मैं दिखाऊंगा, मैं आपको बाद में दिखाऊंगा कि जो, अ, आइल्स में जो बैंड स्कोर्स होते हैं कैसे डिवाइड होते हैं। आइल्स में 1 बैंड होता है, 2 बैंड होते हैं, 3 बैंड होते हैं, ऐसे करके 9 बैंड तक जाते हैं। अब जो अगर आपको मैं दिखाऊंगा तो 0 बैंड जो होता है, 0 बैंड, उसमें दो, दो टाइप्स होते हैं। आपको 0 बैंड कब मिलेंगे? आपको 0 बैंड फर्स्ट इस तब मिलेंगे जब आपने कुछ अटैम्प्ट ही ना किया हो, आपने कुछ भी नहीं अटैम्प्ट किया हो। मतलब जो सेकंड केस है तो फर्स्ट केस हो गया, अगर आपने कुछ अटेम्प्ट नहीं किया तो आपको उसमें 0 बैंड मिलेंगे। सेकंड केस तब होगा जब आप मेमोराइज करके आए होंगे। तो मैं इसमें आपको मेमोराइज तो कराऊंगा, पर आपको याद रखना है इसको बस कि आपको ये सब वर्ड्स यूज़ करने हैं while writing, uh, WRITING TASK 2। ठीक है, WRITING TASK 2 को लिखते वक्त आपको ये सब वर्ड यूज़ करने हैं। मैं आपको मेमोराइज करा रहा हूँ, पर ये बात नहीं है, आप अपने से भी कर सकते हैं, क्योंकि ये जो जितने भी वर्ड्स हैं, जितनी भी लाइंस हैं, ये सब मैंने खुद ही प्रिपेयर की थी। ये कोई, अ, मैंने कोई बुक से रेफर नहीं किया। तो अगर आपके पास आता है पैसेज एग्री और डिसएग्री वाला पैसेज आता है, सोच लीजिए, तो आपको इंट्रोडक्शन में लाइन लिखनी है आई फर्मली एग्री, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है। अगर आप एग्री कर रहे हैं तो आपको लिखना I firmly agree with the given notion and shall interpret my perspective in the subsequent paragraph. अब आपको इसको रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, आप इसमें देख सकते हैं आई फर्मली एग्री, ये बहुत अच्छी वोकेबलरी यूज हो गई इसमें। I firmly agree with the given notion, इस नोशन के साथ मैं, अ, फर्मली एग्री करता हूँ। एंड शेल इंटरप्रेट, मैं इंटरप्रेट करूँगा अपने ओपिनियंस को, my perspective my opinions, perspective का मतलब ही ओपिनियंस होता है, my perspective my opinions in the subsequent paragraph. Subsequent paragraph मतलब एक के बाद एक जो पैराग्राफ आता है उसमें मैं, अ, अपने जो ओपिनियंस है उसको बताऊंगा, इंटरप्रेट करूंगा। आपको इसको याद करने की जरूरत नहीं है, ये सब मैंने जो है ये सब मैंने अपने खुद से बनाए हैं जिससे कि मेरे को सेवन बैंड प्लस आ जाए। आप अपने से भी खुद से बना सकते हैं। और दूसरा है, अगर आप डिसएग्री कर रहे हैं तो आपको लिखना आई होल हार्टेडली डिसएग्री। अब ये नहीं है कि आई होल हार्टेडली ही लिखना है, आप लिख सकते हैं आई फर्मली डिसएग्री, और इसकी जगह आप लिख सकते हैं आई होल हार्टेडली एग्री। आप ऐसे आपकी मर्जी है। तो I firmly disagree with the given notion and shall explicate my perspective in the impending paragraph. अब ये जो फर्स्ट वाले में मैंने यूज़ किया था सब्सिक्वेंट पैराग्राफ, आप इम्पेंडिंग पैराग्राफ यूज़ कर सकते हैं, आप फोर्थ कमिंग पैराग्राफ यूज़ कर सकते हैं, जो कि मैंने बाद में बताया, बाद में लिखा है यहाँ पे, देखो यहाँ पे फोर्थ कमिंग पैराग्राफ। तो अगर आप एडवांटेज डिसएडवांटेज लिख रहे हैं तो आपको इंट्रोडक्शन में ये लाइन पक्का करनी है जिससे कि आपको सेवन बैंड प्लस आ जाए कि यू शुड यूज़, मैंने लिखा है you should use such exposure has its merits as well as demerits. Merits मतलब होते हैं एडवांटेजेस और डीमेरिट्स मतलब होता है डिसएडवांटेजेस। तो आप यूज़ कर सकते हैं कि अगर आपको कोई एडवांटेज डिसएडवांटेज का कोई पैसेज आया तो आप यूज़ कर सकते हैं इंट्रोडक्शन में सच, पहले एक लाइन लिख के, पहले एक हुक बना के, हुक लिख के, एक हुक भी एक लाइन होती है, अगर आप अच्छे से पढ़ेंगे जब आइल्ट्स की प्रिपेयर, प्रिपरेशन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि हुक क्या होता है। तो हुक के बाद आप लिख सकते हैं such exposure has its merits as well as demerits, which I shall elucidate in the forthcoming paragraph. Elucidate भी एक बहुत अच्छी वोकेबलरी हो गई, या इलस्ट्रेट या मैनिफेस्ट, ये सब यूज़ कर सकते हैं आप। और अगर आपको मिलता है ये वाला पैराग्राफ जो कि है discuss both this opinion type passage, ये वाला अगर डिस्कस बोथ दिस ओपिनियन वाला जो टाइप का पैसेज है अगर वो आपको मिलता है तो आपको हमेशा यूज़ करना है आई शैल बी डिस्कसिंग, यहाँ पे जो मैंने लिखा है I shall be discussing both these opinions and my perception in the subsequent paragraph. आप कुछ भी यूज कर सकते हैं, कर सकते हैं आप फोर्थ कमिंग पैराग्राफ यूज़ करिए, आप इम्पेंडिंग पैराग्राफ यूज़ करिए, आप सब्सिक्वेंट पैराग्राफ यूज़ करिए, कुछ भी यूज़ करिए आप। अ, In the next paragraph use कीजिए, in the following paragraph use कीजिए, आपकी मर्जी है। ये सब तो मैंने खुद से अपने लिए uh, खुद से बनाए थे, तो आप इन सबको रेफ़र कर सकते हैं अगर आपको uh, मतलब अगर to get seven to eight band minimum इसमें आराम से आ जाएंगे। अब फॉर्मेट मैं बताना चाहूँगा आपको, जैसे पता ही होगा अगर आप आइल्स की राइटिंग टास्क टू की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको फॉर्मेट तो पता होगा कि इंट्रोडक्शन लिखनी है, फिर बॉडी पैराग्राफ वन लिखना है, बॉडी पैराग्राफ टू लिखना है, कंक्लूजन लिखना है। ऐसा ही राइटिंग टास्क वन में भी होता है, जब मैंने आपको सिखाया था राइटिंग टास्क वन, उसमें भी ऐसा होता है, पर उसमें ओवरऑल भी लिख सकते हैं आप। कंक्लूजन लिखने की जरूरत नहीं है, उसमें ओवरऑल लिखते हैं, जो कि यहाँ पे कहीं लिखते हैं सेकंड लाइन में या लास्ट लाइन में, पर कंक्लूजन उसमें मैंडेटरी नहीं होता, पर इसमें कंक्लूजन मैंडेटरी है और मैं बाद में बताऊंगा कि क्यों मैंडेटरी है। और यहाँ पे मैंने कुछ नोट्स बनाए जो कि आप, आपको सेवन टू एट बैंड्स लाने में हेल्प करेंगे, जैसे कि always use six to seven complex sentences in your passage so as to get seven plus bands. अब ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस क्या होता है, अब इसमें लिखा हुआ है इस side, complex sentence is that sentence which includes one dependent and one independent clause joined by a sub-, subordinate conjunction. For more clarification you can refer YouTube to learn. मगर आपको लर्न करना है तो आप यूट्यूब, अ, में जाके आप लर्न कर सकते हैं, क्योंकि मैं अभी आपको ये सिखा नहीं सकता। पर ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंस का मतलब ये होता है कि, अ, एक उसमें क्लॉज होना चाहिए, एक, अ, इंडिपेंडेंट क्लॉज होना चाहिए, एक डिपेंडेंट क्लॉज होना चाहिए, और दोनों के साथ एक कंजंक्शन, सबऑर्डिनेट कंजंक्शन जुड़ा, जुड़ा होना चाहिए, जैसे as well as, moreover, ये सब सबऑर्डिनेट कंजंक्शंस हैं, ये सब जुड़े होने चाहिए, जिससे ये एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाता है। और अगर आप कॉम्प्लेक्स सेंटेंस यूज़ करोगे ये सब, तो आपको बहुत फ़ायदा होगा अपनी राइटिंग टास्क टू में। और एक सेकेंड नोट है कि always try to use good vocabulary as well as subordinate conjunction. जैसे कि मैंने पहले बताया था, गुड वोकेबलरी यूज़ करोगे, कुछ अच्छे अच्छे वर्ड्स यूज़ करोगे, ऑफेंसिव नहीं यूज़ करोगे, तो अच्छे अच्छे मतलब जो भी आप डिक्शनरी खोली है, दस पंद्रह वर्ड हर एक दिन की लर्न कीजिए, आपको बहुत बेनिफिट होगा। दूसरी बात है, मैंने तीसरा पॉइंट लिखा है, always use three to four idioms and universal truth to get seven band plus. तो ईडियम्स तो आपको पता ही होंगे, बहुत सारे ईडियम्स होते हैं दुनिया भर के, वो पूरी दुनिया में जितने भी ईडियम्स सारे यूज़ कर सकते हैं आप। और ये ईडियम्स यूज़ कर, कर सकते हैं, यूनिवर्सल ट्रूथ यूज़ कर सकते हैं, और जो साइंटिस्ट ने क्या क्या कह रखा है, कौन से कौन से महान हस्तियों ने क्या क्या कह रखा है, वो सब यूज़ कर सकते हैं आप, जिससे कि आपको, अ, अच्छे बैंड आए। Always use dictum and aphorism too. Aphorism और डिक्टियम दोनों एक ही होते हैं चीज़, मतलब, अ, एक ही होती हैं चीज़, जैसे कि स्मॉल फ्रेजेस होते हैं ईडियम्स ही होते हैं, बस स्मॉल फ्रेजेस होते हैं और छोटे ईडियम्स होते हैं, इनको डिक्टेम और एफोरिज्म बोलते हैं। और यूज़ लॉट ऑफ फ्रेजेस, आप बहुत से, बहुत ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेजेस यूज़ करोगे तो आप ही का फ़ायदा होगा। अब मैंने लास्ट में एक चीज़ लिखी है, always write conclusion at last. कुछ कुछ बच्चे कंक्लूजन को समझते हैं, राइटिंग टास्क वन में कंक्लूजन को सोच लेते हैं कि ओवरऑल है। अब राइटिंग टास्क टू में ऐसा नहीं होता, कंक्लूजन को लास्ट में लिखना चाहिए हमेशा, पहले नहीं लिखना चाहिए, हमेशा लास्ट में लिखना चाहिए। दूसरी बात है, don't forget to write conclusion as it is a way to get good and more band. अब अगर आपके पास बहुत कम टाइम बचा है, सोच लीजिए पाँच मिनट बचे हैं और आप बॉडी पैराग्राफ टू में ही सोच रहे हो, अपना पूरा सोच विचार में लगे हो भाई कौन कौन से पॉइंट्स बनाए, तो आप बॉडी पैराग्राफ टू को एंड करके कंक्लूजन की तरफ हमेशा जाइए, कंक्लूजन हमेशा लिखिए। पाँच पाँच मिनट में दो तीन लाइन का कंक्लूजन लिख लेते हैं आराम से, क्योंकि अगर आप कंक्लूजन नहीं लिखेंगे तो आपके बहुत सारे चांसेस बन सकते हैं कि आपको जो एग्ज़ामिनर है वो 4.5 से 5 बैंड तक आएँ। इसलिए आप हमेशा कंक्लूजन लिखिए जिससे कि आपको हाई बैंड स्कोर आए। और नेवर राइट ऑफेंसिव, ये जो मैंने लास्ट पॉइंट लिखा है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने एक बच्चा देखा था, उसने क्या किया, उसने एक इंडिया और ब्रिटेन का कुछ आया था कुछ पैसेज, तो उसने ऑफेंसिव लिख दिया था ब्रिटेन के ऊपर, और जो एग्जामिनर था वो ब्रिटेन वाला ही था, इसलिए उसको कम आ गए थे मार्क्स। उसको लगा कि ये मेरे कंट्री की बेइज्जती कर रहा है, इसलिए कोई भी ऑफेंसिव चीज़ नहीं लिखनी है। तो बस यही था राइटिंग टास्क टू के ऊपर कि कैसे कैसे कौन कौन सी चीज़ लिख सकते हैं। तो यार गाइस, अभी मैंने आपको स्लाइड दिखाई थी जिसमें आपको बताया था कि कौन कौन सी लाइंस यूज़ करें, कौन कौन सी वोकेबलरीज यूज़ करें, जिससे कि आपको आइल्ट्स में, आइल्ट्स के राइटिंग टास्क टू में सेवन बैंड प्लस आए। तो अगर आपको एग्जाम्पल्स चाहिए सारे एसेस के for general training and for academic, तो आपको यहाँ पे मैं डिस्प्ले कर देता हूँ। स्क्रीन में आपको दिख रहे होंगे E2 IELTS के और IELTS सीरीज के हंड्रेड से टू हंड्रेड पैसेजेस, आप इनको जाके सॉल्व कर सकते हैं। इन पैसेजेस का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो चलो गाइज, आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। और अगर आपको इस वीडियो के रिलेटेड कोई भी डाउट है तो इंस्टाग्राम में मेरे को डीएम कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.